आज हम आप लोगों के साथ लेके आए हुए बहुत ही मज़ेदार भुट्टे की रेसिपी जो टेस्ट के साथ साथ हेल्दी भी होगा। फ्रेंड्स, इसको आप शाम के समय snacks के रूप में खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पे पाँच भुट्टे ले लिए, ताज़े भुट्टे हैं। इसको बनाने के लिए आप ना जितना कोशिश करें कि ताज़ा ही भुट्टा ले, तो इसको हमने ना अभी मार्केट से लाया हुआ है और आज ही हम इसको बना रहे हैं। तो इसको सारे छिलके निकाल देंगे और फिर एक भुट्टे से ना हम दो हिस्सों में बांट देंगे, मतलब दो टुकड़े कर देंगे इसको। और इन सारे भुट्टों को ना हम उबलने के लिए रख देंगे। इसको कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए उबाल लेंगे। इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच नमक, जिससे ना इसमें टेस्ट आ जाए। आप चाहे ना तो इसको प्रेशर कुकर में भी दो सीटी आने तक उबाल सकते हैं। अब देखिए पंद्रह मिनट हो गया है, यहाँ पे हमारे भुट्टे अच्छे से उबल गया है। अब हम इसको एक अलग से बर्तन में निकाल देंगे। तो देखिए इस तरीक़े से फ्रेंड्स आप भुट्टे बनाएंगे ना, बच्चे से लेकर बड़े तक को बहुत ही पसंद आने वाला है। अब हम इसके लिए एक छोटा सा मसाला रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने दो चम्मच के इतना बटर, आधा चम्मच भुनी हुई जीरा, आधा चम्मच गरम मसाला और ये हमने ब्लैक साल्ट लिया है। इससे ना टेस्ट एकदम चटाकेदार आएगा, तो आप इसका यूज एकदम करिएगा। साथ ही हमने यहाँ पे डाल देंगे थोड़ी सी चाट मसाला। फिर यहाँ पे जाएगा हाफ टी स्पून से भी कम ब्लैक पेपर, थोड़े से चिली फ्लेक्स और बहुत सारी कटी हुई धनिया के पत्ते। और इन सारी चीज़ों को ना अच्छे से बटर के साथ पहले मिक्स कर देंगे। आप चाहे ना तो बटर के जगह में तेल का भी यूज कर सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे भुट्टे को और अच्छे से ना भुट्टे को हाथों से मलमल के इन सारे मसाले में लगा देंगे। यहाँ पे भुट्टे गर्म है तो ये अच्छे से इसके ऊपर कोटिंग हो जाएगा। यहाँ पे हमने सारे भुट्टे में मसाले लगा के रेडी कर दिया है। अब हम क्या करेंगे ना, कोई भी ट्रे ले लेंगे इस तरीक़ा से और इसको ना माइक्रोवेव करेंगे। अगर ना आप माइक्रोवेव नहीं करना चाहते तो आप इसको कढ़ाई या पैन में भी थोड़े से बटर या तेल फिर से डाल दें और उसको ना हल्के आंच पर रोस्ट कर ले, वो भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो हम इसको माइक्रोवेव करेंगे पंद्रह मिनट के लिए। हम इसको माइक्रोवेव कर देते 180 डिग्री पर। थोड़े से जो मसाले लगे थे ना इसको हम यहाँ पे लगा दिए हैं। तो चलिए फिर हम आपको पंद्रह मिनट के बाद दिखा रही है। देखिए बहुत ही टेस्टी मसालेदार हमारा ये भुट्टे बन के रेडी हो गया है। आप इसको शाम के समय इंजॉय कर सकते हैं और बच्चों को भी दे, बहुत ही पसंद आएगा उनको। और यहाँ पे ना हम इसको और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए इसमें डाल देंगे थोड़े से नींबू के रस। ये पूरी तरीक़े से ऑप्शनल है, आप डालना चाहे तो डालें वरना इसको स्किप कर सकते हैं। तो ये लीजिए हमारे मसालेदार भुट्टे बन के रेडी हो गया है। अगर आज का रेसिपी पसंद हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक share और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Bye friends, take care.